नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और मैं हूं आपके साथ सुभाष कौर। Uttarakhand में चुनावी माहौल खूब गरमाया हुआ है और उसकी मुख्य वजह है ये है कि दोनों ही राजनीतिक दल बीजेपी और कांग्रेस, उन्होंने अपने सभी प्रत्याशियों की नाम की सूची सबके समक्ष रख दी और सभी ने नामांकन भी करा दिया है। लेकिन सरगर्मियां क्यों बढ़ी हुई है वो आपको बताते हैं। प्रत्याशियों ने नामांकन तो किया, लेकिन जो नाराज़ कार्यकर्ता थे उन्होंने भी नाराज़गी जाहिर करते हुए अपनी ही पार्टी के खिलाफ नामांकन कर दिया, यानी कि चुनाव के मैदान में वो भी उतर आए। लेकिन अब चुनाव से पहले दोनों ही राजनीतिक दल बीजेपी और कांग्रेस डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश में लगी और बड़ी जिम्मेदारी भी बड़े नेताओं को दी गई है। अगर वहीं बीजेपी की बात करें तो सत्ताधारी पार्टी रही है, वो नहीं चाहती कि वो इस बार सत्ता से बाहर का रास्ता देखे, वो भी अपने पार्टी कार्यकर्ताओं की वजह से जिन्होंने नामांकन चुनाव के लिए किया है। तो इसी कड़ी में वो कोशिश कर रहे हैं कि जो नाराज़ कार्यकर्ता हैं, जो नाराज़ लोग हैं पार्टी के, उनको मना लिया जाए और उनका डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश की जाए। इसी कड़ी में केंद्रीय मंत्री और Uttarakhand के चुनाव प्रभारी प्रहलाद जोशी ने इसकी शुरुआत की थी। उन्होंने सबसे पहले उन प्रत्याशियों को, उन नाराज़ कार्यकर्ताओं को मनाने की कोशिश की जो चुनाव मैदान में पार्टी के अधिकृत प्रत्याशियों के बावजूद भी चुनाव लड़ना चाह रहे हैं। और इसकी बड़ी जिम्मेदारी उन्होंने पार्टी के मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री, सांसद और पूर्व सांसदों को दी है, जो कि ये कहा जा सकता है कि अपने क्षेत्र में अच्छी पकड़ रखते हैं और वो चाहते हैं कि उन लोगों को मना लिया जाए जो नाराज़ बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं। लेकिन बड़ी चीज़ ये है कि नाराज़गी करने वाली बात जो चल रही थी कि नाराज़ चल रहे हैं उनको मनाने की कोशिश की जाएगी, लेकिन उससे भी महत्वपूर्ण चीज़ ये कि आखिरकार उनको मनाया किस तरीके से जाएगा, आखिरकार उनको समझाया किस तरीके से जाएगा। और एक बड़ा सवाल ये भी है कि यदि ये नेता जिनको जिम्मेदारी दी गई है वो उनको मनाने में नाकाम रहते हैं तो ये उनकी खामी पाई जाएगी और इसका नुकसान उन्हें आने वाले भविष्य में अपनी राजनीतिक करियर के लिए भी देखने को मिल सकता है। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि शुरुआती दौर में भाजपा सभी प्रत्याशी यानी कार्यकर्ताओं को जो चुनाव मैदान में उतरे हैं उनको मनाने की कोशिश तो कर रही है, लेकिन यदि वो उसके बाद भी चुनाव मैदान में खड़े रहते हैं, डटे रहते हैं, तो शायद पार्टी उन्हें अपने पार्टी से निकाल देगी और बाहर का रास्ता दिखाएगी, यानी कि निष्कासन की जो प्रक्रिया है वो फिर शुरू हो जाएगी। वहीं अगर हम बात करें कांग्रेस की, तो कांग्रेस में भी यही कोशिश चल रही है कि जो नाराज़ लोग हैं, जो नाराज़ कार्यकर्ता हैं, जो चुनाव मैदान में उतर पड़े हैं, उनको किस तरीके से बिठाया जाए, क्योंकि कांग्रेस ने 5 साल सत्ता से बाहर का रास्ता देखा और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ केवल 11 ही विधायक जीतकर विधानसभा उनके पहुंचे हैं, तो वो नहीं चाहते कि इस बार 2022 के विधानसभा चुनाव में वो कोई भी गलती करे।
वो किसी तरीके से नहीं चाहते कि उन्हें सत्ता हासिल ना हो। और यही वजह है कि कांग्रेस भी अपना डैमेज कंट्रोल यानी कि उन कार्यकर्ताओं को मनाने की कोशिश कर रही है, उन लोगों को मनाने की कोशिश कर रही है जो पार्टी से इतर काम कर रहे हैं। और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि कांग्रेस के लिए टेढ़ी खीर होती भी साबित हो रही है, क्योंकि खुद पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत की सीट पर ही बागी मौजूद हैं, उनके खिलाफ ही चुनाव लड़ना चाह रहे हैं पार्टी के ही लोग। तो कहा जा सकता है कि मुश्किलें दोनों ही राजनीतिक दल के लिए बहुत ज़्यादा है। अगर हम एक आकलन लगाएं तो लगभग भाजपा में रुद्रपुर, कालाढूंगी, भीमताल, लाल कुआं, द्वाराहाट, कोटद्वार, देहरादून, कैंट, धर्मपुर, डोईवाला, ऋषिकेश, धनौल्टी, घनसाली, यमुनोत्री, कर्णप्रयाग और रुड़की और प्रियान कलियर, इन सीटों पर पार्टी के कार्यकर्ता नाराज होकर चुनाव के मैदान में पहुंचे हैं। वहीं अगर कांग्रेस की बात करें तो उनकी लिस्ट भी बहुत लंबी है। कांग्रेस में लाल कुआं हरीश रावत की सीट पर नाराज, रामनगर में नाराज, बागेश्वर में नाराज, किच्छा में नाराज, इसके साथ ही कहा जा सकता है यमुनोत्री, घनसाली, रुद्रप्रयाग, सहसपुर, रायपुर और ऋषिकेश, यहाँ भी बहुत नाराजगी है। अब दोनों ही राजनीतिक दलों के पास एक बड़ी जिम्मेदारी है कि आखिरकार वो अपने बागी नेताओं को किस तरीके से एकजुट करके फिर पार्टी के कामों में लगाएं। यदि उसमें कामयाब होते हैं तो सत्ता मिलेगी और कामयाब नहीं होते हैं तो फिर सत्ता से बाहर का रास्ता देखना होगा। और भी ऐसी कई महत्वपूर्ण जानकारी आपको देते रहेंगे, तब तक जुड़े रहिए News World India के साथ। नमस्कार।